गाइस, आप सभी का आज के वीडियो में स्वागत है। तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि जो आपकी ट्वेल्थ के बाद NEET और JEE की जो परीक्षा होती है उसके ऊपर बहुत बड़ा अपडेट आया है। और ये अपडेट क्या है, क्योंकि हर साल जो बच्चे हैं JEE और NEET को लेके बहुत ज़्यादा टेंशन होते हैं। इलेवेंथ स्टार्ट हुआ, उसके बाद इलेवेंथ स्टार्ट होने के बाद से ही बहुत से बच्चे क्या करते हैं, JEE और NEET के प्रिपरेशन में लग जाते हैं। बहुत से बच्चे अपना घर छोड़ के बहुत अलग-अलग जो इंस्टीट्यूट है देश के अंदर वहाँ चले जाते हैं पढ़ने के लिए। वहाँ दो साल वो अकेले रहते हैं और किस तरह से वो रहते हैं वो आप सबको भी पता है। उसमें से बहुत से बच्चों का सिलेक्शन नहीं होता है और इसके कारण हमें बहुत सी जो गलत न्यूज़ है वो सुनने को मिलती है। तो यहाँ पे इस, इसी चीज़ को लेके यहाँ पे जो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन है उसने एक बहुत बड़ा अपडेट दिया है। उन्होंने कहा है कि हम लोग यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन को सिंगल एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए प्रस्ताव दिया गया है, अब यूसीजी इस प्रस्ताव पर विचार कर रहा है। यानी आपको पता है कि जो NEET है वो NEET अलग से एग्ज़ाम होता है और JEE का जो एग्ज़ाम है वो अलग से होता है। लेकिन जो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन है, जो जितने भी यूनिवर्सिटी है इंडिया के अंदर, वो सारे के सारे यूनिवर्सिटी में होने वाले जितने भी एग्ज़ाम है वो यूसीजी के अंडर ही होता है। तो यूसीजी ने ये यूसीजी की तरफ यूसीजी की तरफ ये प्रस्ताव गया है कि जो NEET और JEE का एग्ज़ाम है उसको भी क्या किया जाए, एक किया जाए, यानी सिंगल एंट्रेंस एग्ज़ाम हुआ होगा। और इससे क्या होगा कि बच्चों लोग को ज़्यादा टेंशन नहीं आएगा और इस एक एग्ज़ाम की वजह से बहुत से बच्चे क्या होंगे, इसके अंदर पार्टिसिपेट करेंगे, उनको अलग-अलग एग्ज़ाम के लिए जो फीस है वो नहीं भरना पड़ेगा। ओके, तो यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे क्या न्यूज़ निकल के आई है वो हम लोग देखते हैं एक बार। तो नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी जो NEET है और जॉइंट एंट्रेंस एग्जामिनेशन जो JEE है, जल्दी बीती हुई बातें हो सकती है, क्योंकि यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन को भेजे गए लेटेस्ट प्रस्ताव को अगर स्वीकार कर लिया जाता है तो NEET और JEE मेंस एग्ज़ाम को हाल ही में लॉन्च किए गए कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट के साथ मिलाया जा सकता है। यानी जैसा हम कह सकते हैं कि OME NATION ONEEXAM, तो इसी को लेके यहाँ पे जो सी यू ई टी है यानी कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट, तो इसी के तहत अगर JEE और NEET के एग्ज़ाम को अगर उसके अंदर मिला दिया जाए तो एक एग्ज़ाम हो जाएगा और इससे बच्चों लोग को बहुत ज़्यादा सहूलियत मिल जाएगी। तो इस तरह जो सी यू ई टी सभी टेस्ट के लिए किए गए कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट के साथ मिलाया जा सकता है। और इस तरह जो सी यू ई टी है वो एक टेस्ट बन जाएगा। और अभी जो सी यू ई टी के जरिए सेंट्रल यूनिवर्सिटी में अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज के लिए जो एंट्रेंस एग्ज़ाम है वो कराए जाते हैं। यानी जितने भी अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट जो एग्ज़ाम है यूनिवर्सिटी के अंदर, वो सारे के सारे जो university common university entrance test के तहत होते हैं। लेकिन अभी जो ट्वेल्थ के बाद NEET का एग्ज़ाम होता है और JEE का एग्ज़ाम होता है उसको भी कराने की तैयारी की जा रही है। ओके, तो ये सारा जो न्यूज़ है वो टाइम्स ऑफ इंडिया की तरफ से निकल के आया है। और इसमें ये भी कहा गया है कि जो प्रोफेसर है यूसीजी के, जगदीश कुमार, उन्होंने ये भी कहा है कि हम इस प्रस्ताव पर काम कर रहे हैं और जो मेडिकल है और इंजीनियरिंग के लिए जो अलग अलग जो एंट्रेंस एग्ज़ाम है उसको अगर सी यू टी एकीकृत कर देगा तो इसमें इस बात के लिए ये हो जाएगा कि केवल एक ही सब्जेक्ट में अपनी दक्षता है उसको साबित करने के लिए स्टूडेंट को अलग अलग एग्ज़ाम में हिस्सा लेना पड़े। वर्तमान में मेडिकल और डेंटल की पढ़ाई करने के लिए स्टूडेंट को NEET एग्ज़ाम देना होता है, जबकि इंजीनियरिंग में एडमिशन के लिए जेई मेंस का एग्ज़ाम क्लियर करना होता है। ओके, और यहाँ पे जो उनके अध्यक्ष हैं उन्होंने ये भी कहा है कि अगर हम लोग इस प्रस्ताव को अगर मंजूर कर लेते हैं तो स्टूडेंट को सिर्फ एक एग्ज़ाम देने की ज़रूरत होगी और इस नेशनल लेवल एग्ज़ाम के नंबर तब सभी स्टूडेंट के लिए रास्ते खोलेंगे। और यूसीजी के अध्यक्ष ने कहा है कि हायर एजुकेशन रेगुलेटर इस संभावना पर काम कर रहे हैं और तीन नेशनल लेवल एग्ज़ाम के लिए विलय और उसी पर आम सहमति तक पहुँचने के लिए व्यवहार्यता को देखने के लिए एक समिति भी बनाई गई है। यानी इससे क्या होगा कि जैसे अगर आप मेडिकल में जाना चाहते हो तो मेडिकल के लिए बच्चे NEET की तैयारी करते हैं। अगर जेई अगर इंजीनियरिंग में जाना चाहते हैं बच्चे आईआईटी जैसे कॉलेजेस में, तो वहाँ के लिए वो बच्चे जेई का एग्ज़ाम देते हैं। तो ये सबको कैंसिल करके सिर्फ एक एग्ज़ाम कराया जाएगा देश के अंदर। वो उसी एग्ज़ाम के नंबर के बेस पे बहुत से बच्चे मेडिकल में भी जा सकते हैं और जो इंजीनियरिंग कॉलेजेस आईआईटी जैसे आईआईटी एनआईटी वहाँ पे भी वो जाके पढ़ सकते हैं। ओके, तो यही प्रस्ताव यहाँ पे जो यूसीजी को दिया गया है ताकि जो स्टूडेंट है उनको एक ही नॉलेज के आधार पर कई एग्ज़ाम के अधीन न किया जाए और स्टूडेंट के पास एक एंट्रेंस एग्ज़ाम होना चाहिए, लेकिन सब्जेक्ट के बीच अप्लाई करने में कोई अवसर होने चाहिए। यानी ये भी एक ऑप्शन दिया जाएगा कि अगर वो बच्चे मेडिकल के लिए जाना चाहते हैं तो उस एग्ज़ाम में मेडिकल के ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अगर वही बच्चे अगर इंजीनियरिंग में जाना चाहते हैं तो इंजीनियरिंग में उन बच्चों को ज़्यादा एक्स्ट्रा क्वेश्चन उसमें से पूछे जाएंगे। ओके, और इसी इसी को लेकर यहाँ पे सारी चीज़ें हो रही है। अभी भी आपको पता है कि देश के जो टॉप आईआईटी एडमिशन के लिए हर साल छात्रों को जेई परीक्षा में बहुत से बच्चे, लाखों बच्चे शामिल होते हैं। ओके, और उसमें से केवल पाँच से दस परसेंट बच्चे ही क्या करते हैं, आईआईटी में उनका सिलेक्शन हो पाता है। तो ये बहुत ही अच्छी बात नहीं है। इसीलिए यहाँ पे एक कॉमन एंट्रेंस टेस्ट बनाया जाएगा जिसके तहत अगर उनको मार्क्स आते हैं अच्छे तो वो कहीं पे भी जा सकते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं होगा कि अगर जेई का एग्ज़ाम दे रहे हैं तो वो जेई इंजीनियरिंग के लिए ही दे सकते हैं और मेडिकल का एग्ज़ाम दे रहे हैं तो वो मेडिकल फील्ड में ही जा सकते हैं। लेकिन अगर एक कॉमन एंट्रेंस एग्ज़ाम होगा तो अगर उसके अंदर नंबर आते हैं तो वो चाहे एडमिशन मेडिकल में लें, इंजीनियरिंग में लें और डेंटल में ले, किसी भी मेडिकल फील्ड में ले, किसी भी इंजीनियरिंग फील्ड में ले, उससे कोई मतलब नहीं निकलता। ठीक है, अभी भी आपको पता है कि जो कोर्स है ग्रेजुएशन के, अगर आप ट्वेल्थ के बेस पे अगर आईआईटी जाना चाहते हो तो उसके लिए भी बहुत सारे कोर्सेस होते हैं, जैसे आप अंडर ग्रेजुएट कर सकते हो आईआईटी से, ओके। तो इसमें आईआईटी मद्रास हो गया, आईआईटी बॉम्बे हो गया, ऐसे सब कॉलेजेस हैं शामिल है, ओके। तो यही चीज़ें यहाँ पे आपको देखनी है और ये सारी चीज़ें यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल रही है। तो आपको ये न्यूज़ कैसी लगी आप लोग प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा कि क्या एक एग्ज़ाम होना चाहिए देश के अंदर, one nation one exam one entrance exam. तो इस बात पे आपकी क्या सहमति है, आपकी क्या राय है, उस चीज़ को आप हमें कमेंट करके बताइए। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।